नमस्कार इस्टडी सर्जी में आप सभी का स्वागत है आज हम इस वीडियो में NCRT की कख्षा सात्मी की हिंदी पाथ पुष्टक वसंत भाग दो के दस्मे पाथ अपूर्ब अनुभव इस पाथ के प्रस्न उत्तरों को पलेंगे आईए वीडियो सुरू करते हैं पाथ से सबसे पहला प्रश्न है यास्की चान को अपने पेड़ पर चढ़ाने के लिए तोत्तो चान ने अथक प्रयास क्यों किया लिखिए इस प्रस्न के उत्तर में हम लिखेंगे यास्की चान तोत्तो चान का प्रयामित्र था वह पोलियो ग्रस्त था इसलिए वह पेड़ पर नहीं चड़ सकता था जबकि जापान के सहर तो मोय में हर बच्चे का एक निजी पेड़ था लेकिन यास्की चान ने सारेरिक अपंगता के कारण किसी भी पेड़ को अपना नहीं बनाया था तोत्तो चान की अपनी इच्छा थी कि वह यास्की चान को अपने पेड़ पर आमंत्रित कर दुनिया की सारी चीजें दिखाए इसलिए तोत्तो चान ने अथक प्रयास किया पाट से दूसरा प्रशन है द्रढ़निश्चे और अथक परिस्त्रम से सफलता पाने के बाद तोत्तो चान और यास्की चान को अपूर्ब अनुभव मिला इन दोनों के अपूर्ब अनुभव कुछ अलग-अलग थे दोनों में क्या अंतर रहे लिखिए तो आईए इस प्रस्न के उत्तर को लिखते हैं सबसे पहरे तोत्तो चान का अनुभव देखते हैं तोत्तो चान स्वयम तो रोज ही अपने निजी पेड़ पर चड़ती थी और खुस होती थी परंतु आज पोलियो ग्रष्त अपने मित्र यासुकी चान को पेड़ की द्वी साखा तक पहुचाने से उसे प्रसन्नता के साथ साथ अपूर्व आत्मसंतुष्टी भी प्राप्त हुई याशुकी चान का अनुभव याशुकी चान को पेड़ पर चढ़ कर अत्यधिक प्रसन्नता हुई उसकी मन की इक्षा पूरी हो गई उसने पेड़ पर चढ़ कर दुनिया को निहारा आईए अब पाट से तीसरे प्रस्न को करते हैं तीसरे प्रस्न में कहा गया है पाट से खोच कर देखिए कब सूरज का ताप याश्की चान और तोत्तो चान पर पड़ रहा था वे दोनों पसीने से तरबतर हो रहे थे और कब बादल का एक टुकड़ा उन्हें छाया देकर कड़कती धूप से बचाने लगा था आपके अनुसार इस प्रकार परिस्थिती के बदलने का कारण क्या हो सकता है इस प्रस्न के उत्तर में हम लिखेंगे सूरज का ताप उन पर तब पड़ रहा था जब तो तोचान और याशुकी चान एक तिपाई सीड़ी के द्वारा पेड़ की दी साखा तक पहुँच रहे थे दोनों के इस अथक संघर्ष के बीच बादल का एक टुकड़ा छाया कर उन्हें कलकती हुई धूप से बचाने लगा उन दोनों की मदद के लिए वहां कोई भी नहीं था संभावता इसलिए प्रक्ति को उन दोनों पर दया आ गई और प्रक्ति भी चाहती थी कि दोनों बच्चे अपने अथक प्रयास में सफल हों पाठ का चौथा प्रश्ण है याशुकी चान के लिए पेड़ पर चढ़ने का यहां अंतिम मौका था इस अधूरे वाक्य को पूरा कीजिये और लिखिये बताईए कि लेखिकाने ऐसा क्यों लिखा होगा इस प्रस्ण के उत्तर में हम लिख सकते हैं लेखिकाने ऐसा इसलिए लिखा होगा क्योंकि एक तोयास की चान पोलियों से पीड़ित था और वह स्वयं पेड़ पर चढ़ने में असमर्थ था दूसरा तोत्तो चान बहुत जो खिमुठा कर अपने माता पिता को भी ना बताए उसे पेड़ पर चढ़ा पाई थी परंतु सायद वह दोबारा ऐसा कभी नहीं कर पाए आईए अब हम पाठ से आगे के कुछ प्रशनों को करते हैं जिसमें पहला प्रशन है तोत्तो चान ने अपनी योजना को बड़ों से इसलिए छिपा लिया कि उसमें जोखिम था याशुकी चान के गिर जाने की संभावना थी फिर भी उसने मन में याशुकी चान को पेड़ पर चढ़ाने की इच्छा थी ऐसी द्रढ़ इच्छाएं बुद्धी और कठोर परिश्रम से अवस्य पूरी हो जाती है आप किस तरह की सफलता के लिए तीब्र इच्छा और बुद्धी का उपयोग करके कठोर परिश्रम करना चाहते हैं तो इस प्रस्ण के उत्तर में हम लिखेंगे हम कुछ ऐसे कारियों के लिए कठिन परिश्रम और बुद्धी का प्रयोग करेंगे जिसमें हम किसी के चेहरे पर मुश्कुराहट ला सकते हैं इसके अलावा बच्चे स्वयम भी इस प्रस्ण का उत्तर लिख सकते हैं आईए अब हम अनुमान और कल्पना के प्रश्णों को करते हैं जिसमें पहला प्रश्ण है अपनी मा से जूट बोलते समय तो तो चान के नजरे नीचे क्यों थी इस प्रश्ण के उत्तर में हम लिखेंगे जूट बोलते समय तो तो चान में आत्मे विश्वास नहीं था कहीं उसका जूँट पकड़ा न जाए इसलिए अपनी मा से जूँट बोलते समय तोत्तो चान की नजरे नीचे थी अनुमान और कल्पना से दूसरा प्रश्न है याश्की चान जैसे सारेरिक चिनवतियों से गुजरने वाले ब्यक्तियों के लिए चढ़ने उतरने की सुविधाएं हर जगह नहीं होती लेकिन कुछ जगहों पर ऐसी सुविधाएं दिखाई देती हैं उन सुविधावाली जगहों की सुची बनाईये। इस प्रस्न के उत्तर में हम लिखेंगे अस्पतालों में, बिद्याले उं में, सीनेमा ग्रहों में, सामुदाईक विकास के न्द्रों में, और सार्बजनिक भाउनों एवम इस्थानों पर इस प्रकार की सुविधावाल जग है हमें देखने को मिलती है आये अभ्भासा की बात के प्रस्नों को करते हैं जिसमें पहला प्रस्न है द्वी साखा सब्द द्वी और साखा के योग से बना है दो और साखा जिसका अर्थ है डाल द्वी साखा पेड के तने का वह भाग है जहां से दो मोटी मोटी डालिया एक साथ निकलती है दी की भाती आप त्री से बनने वाला सब्द त्रिकोण जानते होंगे त्रीकार्थ है तीन इस प्रकार चार, पांच, छै, साथ, आठ, नव और दस संख्यावाची संस्कृत सब्द उपयोग में अक्सर आते हैं इन संख्यावाची सब्दों की जानकारी प्राप्त कीजिए और देखिए कि क्या इन सब्दों की ध्वनिया अंग्रेजी संख्या के नामों से कुछ-कुछ मिलती जूलती हैं जैसे हिंदी में आठ, संस्कृत में अश्ट और अंग्रेजी में एट तो आएए एक से दस्तक की संख्यावाची को हिंदी, संस्कृत औ और अंग्रेजी में देखते हैं, सबसे पहले हिंदी में एक, संस्कृत में एकम और अंग्रेजी में वन, इसी प्रकार दो, द्वे, टू, तीन, त्रीवी, थ्री, चार, चत्त्वारी, फोर, पांच, पंच, फाइब, छे, शट, शीक्स, साथ, सब्त्व, सेविन, आठ, अश्ट, एट, नव, नव, नाई, और आखरी है, दस, दस, तिन, तो इस प्रकार हमने प्रस्न संख्या एक को कर लिया है, अब हम प्रस्न संख्या दो करेंगे, प्रस्न संख्या 2 में कहा गया है पाट में ठिठिया कर हसने लगी पीछे से धकी आने लगी जैसे वाक्य आएं हैं ठिठिया कर हसने के मतलब का आप अवस्य अनुमान लगा सकते हैं ठी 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 हसना या ठा ठा मार कर हसना बोल चाल में प्रियोग होता है इनमें हसनी की ध्वनी के एक खास अंदाज को हसी का विशेशन बना कर पेश किया गया है साथ ही ठिठियाना और धकियाना सब्द में आना प्रत्य का प्रयोग हुआ है इस प्रत्य से फिल्माना सब्द भी बन जाता है आना प्रत्ते से बनने वाले चार सार्थक सब्द लिखिए इस प्रस्न के उत्तर में हम लिखेंगे सर्माना, रोजाना, दिखाना, घबराना, जुर्माना, धकियाना, हतियाना इत्यादी ये सारे सब्द आना प्रत्ते से मिल करके बने हैं इसके अलावा और भी बहुत सारे सब्द आप आना प्रत्ते से जोड़ करके बना सकते हैं तो इस प्रकार हमने अपूर्व अनुभव इस पाठ के सभी प्रश्णों को कर लिया है आशा करता हूँ यह वीडियो आप सभी के लिए मददगार साबित होगी यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के साथ बने रहें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद